कल भी श्रद्धांजलि देने का दौर लगातार जारी था।
प्रयतपाणिः शरणं प्रपद्ये स्वस्ति सम्बाधेष्वभयन्नो अस्तु।
आज बड़ी संख्या में बीजेपी नेता कार्यकर्ता पहुंचे हैं। अंतिम संस्कार आज किया जाएगा। कुछ ही देर बाद ये अंतिम संस्कार होगा। अंतिम यात्रा निकाली जा रही है और मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रियों का जमावड़ा यहाँ पर देखा जा रहा है।
शतमिन्दुः शरदो अन्ति देवा यत्रा नश्चकराजरसन्तनूना पुत्रासो यत्र पितरो भवन्ति मानो मध्यारीरिषतायुर्गन्त्योः अदितिर्द्यौ।
ग्वालियर की तस्वीरें ये, बड़ी संख्या में लोग भी शामिल हुए हैं अंतिम यात्रा में। कुछ देर बाद अंतिम संस्कार किया जाएगा। ये ग्वालियर से लाइव तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। अंतिम सफर पर madhavi raje scindia हैं और कुछ ही देर में अंतिम संस्कार होगा। रानी महल में लोगों ने श्रद्धांजलि दी, बड़ी संख्या में लोग वहां पर पहुंचे। बता दें, बुधवार यानी कि कल दिल्ली एम्स में अंतिम सांस madhavi raje scindia द्वारा ली गई। छिहत्तर साल की वो हो गई थी, लंबे वक्त से बीमार चल रही थी और कई महीनों से उनका इलाज भी दिल्ली एम्स में चल रहा था, जिसके बाद कल सुबह अंतिम सांस उनके द्वारा ली गई और उसके बाद से ही श्रद्धांजलि देने का सिलसिला शुरू हुआ। कल पूरा दिन और आज कुछ ही देर बाद अंतिम संस्कार उनका किया जाएगा। jyotiraditya scindia की मां madhavi raje का कुछ ही देर में सिंधिया छतरी पर राजसी परंपरा के तहत अंतिम संस्कार किया जाएगा। रानी महल से पार्थिव देह के अंतिम दर्शन के बाद अंतिम यात्रा अब शुरू हो चुकी है, जिसकी तस्वीरें आप देख भी रहे हैं, जिसमें कई वीवीआईपी के साथ ही आमजन भी बड़ी संख्या में शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। बता दें, इससे पहले आज सुबह ही उनका पार्थिव शरीर दिल्ली से ग्वालियर लाया गया। यहाँ रानी महल में लोगों ने उनके अंतिम दर्शन किए। पक्ष और विपक्ष के कई नेता पहुंचे, श्रद्धांजलि अर्पित उनके द्वारा की गई और अब कुछ ही देर बाद अंतिम संस्कार होगा। तो कुछ ही देर में सिंधिया छतरी पर राजसी परंपरा के तहत अंतिम संस्कार किया जाएगा।
उससे पहले अंतिम यात्रा जिसमें बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हैं, वीवीआईपी तो हैं ही हैं, साथ ही साथ आम जन भी इसमें शामिल हैं। पक्ष विपक्ष के नेता पहुंचे हैं बड़ी संख्या में। कुछ देर बाद अंतिम संस्कार किया जाएगा। सिंधिया छतरी पर राजसी परंपरा के तहत ये अंतिम संस्कार होगा। ये अंतिम यात्रा की तस्वीरें आप इस वक्त देख रहे हैं। बस कुछ ही देर बाद अंतिम संस्कार होगा। अंतिम यात्रा चल रही है जिसमें लोगों का जमावड़ा, लोग उमड़ पड़े हैं बड़ी संख्या में यहाँ पर अंतिम दर्शन के लिए। पार्थिव शरीर रखा गया था जो सभी दर्शन के लिए पहुंचे थे और अब यात्रा की शुरुआत। यात्रा में भी बड़ी संख्या में लोग, लोगों का जमावड़ा यहाँ पर देखा जा रहा है, उमड़ पड़े हैं लोग अंतिम यात्रा में। कुछ देर बाद अंतिम संस्कार किया जाएगा। सिंधिया छतरी पर उनका अंतिम संस्कार होगा। अगर madhavi raje scindia के सफर की हम बात करें तो जन्म उनका 12 तारीख 12 फरवरी 1948 में हुआ था। नेपाल की वो रहने वाली थी। नेपाल के राणा राजवंश की राजकुमारी थी madhavi raje. नेपाल के प्रधानमंत्री थे दादा। madhavi raje के दादा जो थे जुद्ध शमशीर जंग बहादुर नेपाल के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। शादी से पहले उनका नाम किरण राज लक्ष्मी था और शादी के बाद madhavi raje scindia हो गया। 8 मई 1966 में माधव राव सिंधिया से उनकी शादी हुई, नया नामकरण हुआ और 15 मई 2024 को 76 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली और सभी को अलविदा कह दिया। आज उनका अंतिम संस्कार, उससे पहले अंतिम यात्रा जिसमें बड़ी संख्या में लोग, वीवीआईपी भी पहुंचे हैं, आमजन भी पहुंचे हैं। कुछ ही देर बाद सिंधिया छतरी पर उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।
रानी महल में लोगों ने श्रद्धांजलि दी, तब भी बड़ी संख्या में लोग पहुंचे। बता दें, सुबह दिल्ली से उनका पार्थिव देह जो है लाया गया ग्वालियर और उसके बाद रानी महल में लोगों ने वहां पर श्रद्धांजलि दी। अंतिम दर्शन करने लोग पहुंचे। अंतिम यात्रा जो चल रही है उसमें भी बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हैं। अब कुछ ही देर बाद अंतिम संस्कार, सिंधिया छतरी पर अंतिम संस्कार madhavi raje scindia का किया जाएगा। तो कुछ ही देर में सिंधिया छतरी पर राजसी परंपरा के तहत अंतिम संस्कार किया जाएगा। रानी महल से पार्थिव देह के अंतिम दर्शन के बाद अंतिम यात्रा की शुरुआत हो चुकी है और कुछ ही देर में समाप्ति भी इसकी हो जाएगी। अभी शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में आमजन तो पहुंचे ही हैं, वीवीआईपीज भी पहुंचे हैं। मुख्यमंत्री, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री मोहन यादव भी पहुंचे हैं, साथ ही साथ कई कैबिनेट मिनिस्टर्स भी पहुंचे हैं। विपक्ष पक्ष के दोनों तरफ से नेता पहुंचे हैं अंतिम दर्शन के लिए, अंतिम यात्रा में। ये भी बता दें आपको कि आज सुबह ही उनका पार्थिव शरीर दिल्ली से ग्वालियर लाया गया और यहाँ पर रानी महल में लोगों ने उनके अंतिम दर्शन किए, जिसमें पक्ष और विपक्ष के कई बड़े नेता पहुंचे श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए। अभी भी अंतिम यात्रा निकल रही है, जिसमें बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हैं अंतिम दर्शन के लिए, अंतिम यात्रा में शामिल होने के लिए। ग्वालियर से लाइव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। कल सुबह लगभग साढ़े नौ बजे के करीब अंतिम सांस madhavi raje scindia द्वारा ली गई और सफर उनका वहीं खत्म हुआ, जिसके बाद आज सुबह उन्हें ग्वालियर लाया गया और अंतिम दर्शन लोगों के द्वारा किए गए रानी महल में। और अब अंतिम यात्रा की शुरुआत हो चुकी है, जिसकी थोड़ी देर में समाप्ति होगी। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, यहाँ पर तैयारी चल रही है अंतिम संस्कार की। कुछ ही देर में अंतिम संस्कार होगा।
पूरा स्टेज जो है जहां पर अंतिम संस्कार होना है वहां पर भी सजावट की गई है। फूलों से आप सजावट देख सकते हैं। अलविदा जो है madhavi raje scindia को इस तरह दिया जा रहा है। ग्वालियर से लाइव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। अंतिम सफर, अंतिम यात्रा पर लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा है इसमें शामिल होने के लिए। बीजेपी के दिग्गज शामिल हुए हैं, साथ ही साथ विपक्ष के कई बड़े नेता शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। अंतिम संस्कार का जो स्थल है उसे फूलों से सजाया गया है, तस्वीरों में आप देख भी रहे हैं। और सिंधिया छतरी पर madhavi raje का अंतिम संस्कार किया जाएगा। बस कुछ देर और, जिसके बाद अंतिम संस्कार किया जाएगा। अंतिम यात्रा में कई आम और खास लोग शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। यहाँ पर अंतिम संस्कार की सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। कुछ देर और, जिसके बाद अंतिम संस्कार की प्रक्रिया शुरू होगी। ये जो स्थल है जहां पर अंतिम संस्कार हो रहा है, होगा अभी, वह उसे पूरी तरह से फूलों से सजा दिया गया है। और अंतिम यात्रा में लोग पहुंचे हैं। कुछ ही देर में अंतिम संस्कार किया जाएगा। इससे पहले वो भी तस्वीरें हमने आपको दिखाई जब जयविलास पैलेस में madhavi raje का पार्थिव शरीर जो है अंतिम दर्शन के लिए रखा गया और लगातार वहां पर बड़ी संख्या में लोग पहुंचे और राजमाता अमर रहे के नारे लगाते हुए भी नजर आए।
कुछ ही देर में अंतिम संस्कार और इसमें शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में दिग्गज पहुंचे हैं, वीआईपीस पहुंचे हैं। ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री मोहन यादव पहुंचे हैं, मंत्री कैलाश विजयवर्गीय हैं, प्रहलाद पटेल हैं, भाजपा के कई सारे नेता हैं जो पहुंचे हैं अंतिम दर्शन के लिए। ग्वालियर से लाइव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। ये पूरी तैयारी अंतिम संस्कार की और कुछ ही देर में अंतिम संस्कार किया जाएगा। कई सारे लोग पहुंचे और राजमाता अमर रहे के नारे लगाते हुए नजर आए। वहीं तुलसीराम सिलावट हैं, चूँकि मंत्री भी है Madhya Pradesh के, वो भी पहुंचे। उन्होंने कहा कि माँ के रूप में आशीर्वाद मिला हमेशा उनसे, मैं भूल नहीं सकता। उनकी आंखों में आंसू थे। वहीं इमरती देवी भी पहुंची, वो बोली राजमाता जहां मिलती थी हाथ पकड़कर बात करती थी। इमरती देवी की आंखों में भी आंसू नजर आए, नम आंखें उनकी नजर आईं। अंतिम सफर पर Rajmata Madhavi Raje Scindia हैं। अंतिम यात्रा बस समाप्त होने पर है और उसके बाद अंतिम संस्कार। अंतिम संस्कार के लिए जो स्थल है वहां पर फूलों की सजावट की गई है। अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में जो है दिग्गज भी पहुंचे हैं, वीवीआईपीस पहुंचे हैं, आम जनों का भी जमावड़ा, भीड़ वहां पर नजर आ रही है। और चलिए आगे बढ़ते हैं, नरसिंहपुर का जिक्र करते हैं। दो बाइकों की आमने सामने भिड़ंत हुई है। मां बेटा सहित नातन की घटनास्थल पर मौत हो गई। दूसरी बाइक सवार की भी हालत गंभीर है। एक बाइक पर चार लोग सवार थे। घायलों को जबलपुर रेफर कर दिया गया है। फिलहाल साईखेड़ा पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। ये तस्वीर नरसिंहपुर की, जहां पर ये भीषण सड़क हादसा होना बताया जा रहा है। दो बाइकों के आमने सामने भिड़ंत हो गई। एक बाइक पर चार लोग सवार होना बताए जा रहे हैं। मां बेटा सहित नातिन की मौके पर मौत होना बताई जा रही है। इस हादसे में फिलहाल पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है और जांच पड़ताल भी जारी है। और यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।